आज फेस्बुक 14 साल का हो गया है इन 14 सालों में फेस्बुक काफी कुछ बदल गया है हाल ही दिनों में फेस्बुक में काफी बदलाव हुए हैं फेस्बुक से कई लोग दूर हुए हैं तो फेस्बुक ने भी कई तकनी के बदलाव किये हैं हाल ही के कुछ महीनों में फेस्बुक द्वारा तै किये गई यूजर्स डेटा के विशलेशन के आधर पर बताया गया है कि क्वालिटी टाइम में कमी आई हैं इस बारे में फेस्बुक के संस्थापक मार्क जकरबर ने कहा कि यूजर्स भले ही कम समय बताय लेकिन उसका अच्छा अस्तमाल करें मार्क जकरबर का कहना है कि वो नहीं चाहते कि फेस्बुक सिर्फ टाइम पास करने का जरिया बन कर रह जाए फेसबुक अब बदलाव के दौर से गुजर रहा है अब News Feed में दोस्तों और करीबियों से जुड़े पोस्ट पहले से ज्यादा नजर आने लगे है News Feed में खबरे और वीडियो में कमी आई है अब News Feed पहले से काफी क्लीन होगा आपको अपने दोस्तों की अपडेट्स, लाइक्स और उनके कमेंट्स ज्यादा दिखेंगे फेस्बुक द्वारा किये गए बदलाव के बाद फेस्बुक को उम्मीद है कि लोगों की शिकायते कम होंगी जैसे की फेक निउस आदी, चकपटा और संसनी केस कमेंट्स करने वाले लोग हतोच साहित होंगे फेस्बुक के सीओ मार्ग जकरबर ने एक पोस्ट में लिखा था कि फेस्बुक के स्ट्रक्चर में हम एक एहम बदलाव करने जा रहे हैं मैं अपने टीमों को ये काम सौप रहा हूँ, वे आपको ज्यादा अच्छे कमेंट्स तलाशने में मदद करें ताकि आप ज्यादा अर्थ पूर्ण सामाजिक सम्मादों में हिस्सा ले सके ऐसे में बिजनस, ब्रैंडों और मीडिया से आने वाली पोस्ट कम दिखेंगी देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले